हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra ki Rasoi में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चार तरीके के नाश्ते, जो कि आप लोगों को मालूम है कि स्कूल चालू होने वाले बच्चों के बहुत ज़रूरी है, ये बहुत हेल्पफुल होगा। प्रीमिक्स भी बताएंगे जो कि आप लोगों के बहुत हेल्पफुल होगा। तो चलिए आज का पहला नाश्ता देख लेते हैं। ये हमने ले लिया है दाल एक बाउल, उसको भिगो कर रख दिया था ओवरनाइट के लिए। और ये दो से तीन हरी मिर्च, यानी मिर्च अपने हिसाब से ले सकते हैं, लहसुन है, अदरक है, ये एक एक इंच है और मतलब लहसुन जो है पाँच से छः कलियां हैं, जिससे कि गैस थोड़ा सा अगर जिसको बनाती है तो वो ना बनाए। तो क्या करेंगे, अब इन सभी इन तीनों चीज़ों को हम डालेंगे और भी डाल देंगे कस्तूरी मेथी, एक स्पून ज़ीरा, चाट सॉरी गरम मसाला, हींग, और अब हम डाल देंगे एक स्पून चाट मसाला। ये देखिए इस तरह से एक स्पून डाल देंगे चाट मसाला काफ़ी अच्छे से, और हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को दरदरा सा कोर्सली पीस लेंगे, ये देख सकते हैं अच्छे से। और आप क्या करेंगे, जो दाल हमने ओवरनाइट के लिए भिगो कर रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे और इसे हम आपस में बारीक पीस लेंगे। ये देखिए अच्छे से पिस जाएगी। थोड़ा सा हाथ इस तरह से लगाते हुए इसको अंदर कर देना है, थोड़ा सा पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। इस तरह से करते हुए हम ग्राइंड कर लेंगे। देखिए बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ हमने नहीं किया है, क्योंकि पानी का यूज़ आप ज़्यादा कर लेंगे तो उसमें उसकी क्वान्टिटी ज़्यादा लगेगी, ये देख सकती हैं इस तरह से। तो अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से ले लेंगे। और अब देखिए वही सारा जो पेस्ट में पीस कर रखा था उसको बड़ी परात में या जिसमें भी आप करना चाहें उसमें लगा कर रख लें, ठीक है। ये सारी तैयारियां आप रात में भी कर, कर सकती हैं। तो इसमें एक स्पून अजवाइन डाल देंगे, नमक डाल देंगे इसमें, और ये देखिए टेस्ट के हिसाब से। अब ये डाल देंगे हम थोड़ा सा चाट मसाला, हमें कम लग रहा था, थोड़ा सा और डाल दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे आटा। तो आटा क्या करेंगे हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। तो पहले हमने एक बाउल आटा डालना है, हाफ बाउल डाल दिया है। अभी देखिए इसमें मोयन के लिए घी डालेंगे थोड़ा सा, क्योंकि खस्ता क्रिस्पी बनाना है इस तरह से। तो ये देख सकती हैं इस तरह से मिक्स करते रहेंगे। अभी देखिए इसमें पूरा बाउल, एक बाउल आटा हमारा लग जाएगा इतनी दाल में, ये देख सकते हैं, क्योंकि हमें कचौड़ियों के लिए सख्त डो लगाना है। ये देखिए इस तरह से हम डाल देंगे। तो ये देखिए हमने पूरा का पूरा बाउल आटा डाल दिया है। ये देखिए इस तरह से, मतलब इतना आटा इसमें यूज हो जाना चाहिए कि अच्छे से लग जाए। अगर आप दाल गीली रखेंगे तो उसमें आटा गीला ज़्यादा लगेगा आटा। इस तरह से देखिए सख्त डो बना लिया है। अब क्या करेंगे, इसको दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। दस मिनट के बाद देखिए हमने ले लिया है अपना रोल। अब इस तरह से रोल बना लेंगे। अब इसको हम इस तरह से जैसे छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बेलते हैं, बस उसी तरफ से हम कट करेंगे। ये देखिए गाइस इस तरह से हम कट कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से हम बेलेंगे। अब इसे क्या करना है, आपको चाहे तो आप घी लगाकर बेल लें या पर, मतलब सूखा आटा, परथन हमारे यहाँ बोलते हैं, वो लगाकर बेल लें। तो हमने क्या किया है, सूखा आटा लगाकर नहीं बेला है, हमने घी लगा करके बेल, बेल लिया है। तो उसमें मोयन पड़ा था तो ज़्यादा घी नहीं जरूरत पड़ी, कहीं कहीं पर ज़रूरत पड़ेगी तो आप इस तरह से लगा सकती हैं घी। तो ये देखिए आसानी से बेल लेंगे इस तरह से करके। ये देखिए पूरी बेल ली है इस तरह से। इस तरह से सारी बेल कर रख लेंगे। ये देखिए इतनी थिकनेस की होनी चाहिए। ये देखिए तो अब हम क्या करेंगे, देखिए चार बहुत बेल ली है। अब हम सेक लेंगे बेल कर। पहले थोड़ा सा डो डालकर देख लेंगे कि हमारी कढ़ाई अच्छे से हो जानी चाहिए। बस बढ़िया से जैसे पूड़ियाँ सेकते हैं बस उसी हिसाब से हम पूड़ी को फ्राई करेंगे।
ये देख सकते हैं इस तरह से। तो देखेंगे आप, तेज कढ़ाई होगी तो डालते ही ये पूड़ी फूल कर हमारी अच्छे से आ जाएगी। फिर एक बार फूल कर पूड़ी आ जाती है, फिर उसको धीमी धीमी फ्लेम पर सेक लेना है इस तरह से। ये देखिए इस तरह से सेक लेना है। ये देखिए अब इसे हम अच्छे से खस्ता क्रिस्पी सेक लेंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। तो इसे अब हम अलग निकाल कर रख लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट पूड़ी भी हम सेक लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो सारी पूड़ियाँ इसी तरह से सेकनी है हमको, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस बहुत अच्छा टाइम लगेगा और बच्चे भी बहुत अच्छे से खाएंगे और बच्चों के शरीर में प्रोटीन वगैरह भी जाएगी। तो ये देखिए खस्ता क्रिस्पी बनकर के तैयार हो गई हैं हमारी पूड़ी नंबर एक। ये देख सकते हैं सारी की सारी पूड़ियाँ फूल कर आई हैं और बहुत अच्छी बहुत क्रिस्पी हैं। अभी हम आपको आगे दिखाएंगे भी। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो फिर लाइक करिएगा, जो रेसिपी आपको पसंद आए इसमें वही आप बताइएगा। तो देखिए खस्ता कितनी है। तो चलिए अब देख लेते हैं दूसरी रेसिपी कि हम दूसरी रेसिपी क्या लेकर आए हैं। तो दूसरी रेसिपी प्रीमिक्स भी है। तो ये देख सकती हैं धनिया जो हमें दाल में पीसना है वो इस हिसाब से क्वांटिटी में पीसना है। इसका प्रीमिक्स भी बताएंगे और मसाला भी बताएंगे। अगर खाली मसाला बनाकर रखना चाहते हैं तो ये देखिए सौंफ ले ली है दो स्पून, दो स्पून धनिया ले लिया है, एक स्पून ज़ीरा, और ये हमने थोड़े से सूखे मसाले यानी खड़े मसाले ले लिए हैं। काली मिर्च है, लौंग है, बड़ी इलायची है, छोटी इलायची है, और देख सकते हैं मिर्च है, लाल हींग है और कस्तूरी मेथी है, और ये रही एक बाउल उड़द की दाल। ठीक है, इसको ले लिया। तो इसको तो हम आपस में ही पीसेंगे, भून कर रख लिया है, आपस में पीस लेंगे। ये देखिए ये हमने सूखा कर लिया है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप सिर्फ मसाले बना कर रखें तो जितनी क्वांटिटी में मसाले रखे हैं आप उसी का डबल कर लें सीधे। तो हम मसाला भी बता रहे हैं, सिर्फ मसाला, क्योंकि दाल में अगर पीस कर रखते हैं तो बहुत ज़्यादा गर्मी है इतना, तो आप पंद्रह दिन इसको सही से रख सकती हैं। अगर ज़्यादा दिन रखेंगे तो दाल की वजह से हो सकता है कि कीड़े पड़ जाएं, इस वजह से हम सूखा मसाला भी बनाएंगे और जो प्रीमिक्स है वो भी बनाकर दिखाएंगे। तो ये देख सकते हैं पहले ये मसाला ग्राइंड कर लेंगे। अब ये हम दाल पीस रहे हैं, दाल और वो सारे मसाले इसमें ऐड करके पीस लेंगे। तो ये हमारा प्रीमिक्स हो गया है। और देखिए प्रीमिक्स से तो हम पूड़ियाँ बनाना अभी बताएंगे आपको, ठीक है, कि प्रीमिक्स से पूड़ियाँ हम कैसे बना सकती हैं। तो ये देखिए, तो ये देखिए मसाला अलग से हमने पीस कर रखा है। तो ये देखिए एक बाउल में हमने प्रीमिक्स रखा हुआ है, एक बाउल में हमने मसाला पीस कर रखा हुआ है सेम क्वांटिटी में। तो आप मसाला किसी भी, ये मसाला आप किसी भी कचौड़ी में डाल सकती हैं, काफ़ी टेस्टी, काफ़ी यम्मी लगता है। तो ये जो प्रीमिक्स है जिसमें दाल पीस कर रखी है, इसको हम चलिए बनाना दिखाते हैं कि पूड़ियाँ हमें कैसे बनानी है। तो चलिए बनाते देखिए इसी बहाने से बच्चों के जो मुंह में होगा वो अच्छे से स्वाद भी जाएगा। तो ये देख सकती हैं। तो हमने आटा ले लिया है दो बाउल। अब इसमें एक बाउल हम डाल देंगे ये प्रीमिक्स जो बना करके रखा था, इसको हम ऐड कर देंगे और इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से। ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे घी दो से तीन स्पून, जिससे कि अच्छे से मोयन लग जाएगा। इसे अच्छे से मसलेंगे।
तो ये देख सकते हैं। और अब इसमें हम पानी, नॉर्मल पानी से बनाना है। नॉर्मल पानी से हमने आटे का डो लगा लेना है सिंपल, क्योंकि गर्मी ज़्यादा है। अगर ठंड में आप बनाते हो तो आप थोड़ा सा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं। ये देखिए डो बन करके तैयार हो गया सिंपल सा। उस पर ऑयल लगा करके रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। और देखिए पाँच से दस मिनट हो चुका है। तो अब हम इसे बेलना शुरू करेंगे। तो ये देख सकती हैं इस तरह से बस थोड़ा सा घी लगा लेंगे और फिर हम इसे बेल लेंगे। तो ये दूसरा है, यानी दो हमारे आटे के होंगे। नेक्स्ट देखिएगा दो रेसिपी बहुत ही यम्मी, बहुत टेस्टी हैं। तो पहले ये देख लेते हैं, ये दोनों आटे से बने हुए हैं। आगे नेक्स्ट चीज़ जो है वो भी आप बना सकती हैं। तो ये देखिए पहले हम इसे बेल लेते हैं सिंपल सा। रोलर पर लगा लिया है घी और चकले पर भी घी लगा लिया है थोड़ा सा। और अब इसे हम पूड़ी की तरह बेल लेंगे पतला पतला, बहुत मोटा नहीं बहुत पतला नहीं, क्योंकि इसे हमें पूड़ी की तरह बेलना है। तो ये देख सकते हैं इतनी थिकनेस का हम बेलेंगे। तो ये देखिए, चलिए इस तरह से बेल कर हम रखते हैं, फिर हम आगे दिखाते हैं। तो ये दूसरी देख सकते हैं, बड़ी आसानी से बेल जाती है, कोई बर्तन अगर आप चाहते हैं कि सूखा आटा लगाना तो आप सूखा आटा लगाकर भी बेल सकते हैं, जरूरी नहीं है कि घी लगाकर आप बेलें। अब ये देखिए हम सारी बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। तो इतनी हमने बेल कर रख ली है। अब बेलने के बाद चलिए फ्राई करते हैं इनको। तो ये ले लिया अपना ऑयल, इसमें थोड़ा सा डो डाल कर देख लेंगे। देखिए डालते ही बबल्स निकल रहे हैं, क्योंकि पूड़ी वगैरह है तेज आंच पर निकलती है तभी अच्छे से फूल कर आती है। जब हम कचौड़ियाँ सेकते हैं तो उसको धीमी आंच पर हम सेकते हैं। तो देखिए थोड़ा सा अंदर को प्रेस कर देंगे इस तरह से और दूसरी पूड़ी भी डाल देंगे, जगह है इसमें स्पेस इस तरह से। तो देखिएगा ये देखिए सारी फूल फूल कर आएंगी पूड़ियाँ, सारी की सारी पूड़ियाँ आपकी फूलेंगी, कोई भी ऐसी नहीं होगी जो फूली ना हो अगर प्रॉपर ढंग से आपने डो लगाया होगा। तो ये देखिए इस तरह से अब इसको हम क्रिस्पी सेक लेंगे इसी तरह से। ये देख सकते हैं बस रोटेट करके सेकना है इसे ताकि हर तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। ये देखिए तो इसी तरह से सारी पूड़ियाँ हम बना करके देखिए रख देंगे। तो ये हमने छोले के साथ सर्व करी है। आप सिंपल भी खाना चाहते हैं तो सिंपल भी खा सकते हैं, क्योंकि इसे में हमने सारे मसाले वगैरह ऐड कर रखे हैं। तो चलिए नेक्स्ट पूड़ी देख लेते हैं। अब नेक्स्ट पूड़ी जो है वो है चावल के आटे की पूड़ी। तो देखिए बॉयल आलू ले लिए हैं, टमाटर ले लिया है, लहसुन ले लिया है और हरा मिर्च और हरी धनिया ले ली है। तो चलिए इसका बनाते हैं पेस्ट। तो अब पेस्ट टमाटर तो हमने पेस्ट टमाटर और हरी मिर्च और लहसुन पेस्ट लिया था। अब ऑयल डाल देंगे दो स्पून, जीरा डाल देंगे, हींग डाल देंगे और जो पेस्ट बना कर रखा था वो भी ऐड कर देंगे इसके अंदर। ये देख सकती हैं। तो ये रेसिपी नंबर तीन है। इसमें डाल देंगे देखिए धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और चाट मसाला। तो देखिए इसे अच्छे से भून लिया है। अब देखिए आपको टमाटर की वजह से थोड़ा सा लाल दिख रहा होगा, रेड रेड दिख रहा होगा। आप चाहें तो इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड कर सकती हैं। अभी देखिए इसमें आलू ले लेंगे, आलू को अच्छे से मैश करके इसको फ्राई करेंगे। आ, साथ साथ में गांठें भी तोड़ते जाएंगे। अब देखिए हमने एक बाउल ले लिया है पानी, तो हमें एक बाउल पानी की ही ज़रूरत है, क्योंकि हम आगे देखिए क्या यूज़ करते हैं। पानी का इसमें प्रॉपर आपको बहुत ध्यान रखना होगा। तो ये हमने डाल दिया चाट मसाला भर करके स्पून और नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से।
तो ये देख सकते हैं, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। गरम मसाला डाल देंगे, धनिया डाल देंगे इसको, सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे आप। ये देखिए इस तरह से, और गांठें भी तोड़ते जाएंगे अच्छे से। तो ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे एक बाउल चावल का आटा, यानी एक बाउल पानी था, एक बाउल चावल का आटा ले लेंगे। थोड़ा सा मॉइस्चर इसमें आलूओं का भी होता है तो प्रॉपर ढंग से ध्यान रखना है। और एक बाउल हमने और आटा डाल दिया क्योंकि थोड़ा सा गीला लग रहा था, क्योंकि आलू में भी मॉइस्चर होता है, तो आप ये अपने हिसाब से देख लें कि आपके आलूओं में कितना मॉइस्चर है। तो इसको हम ढक कर रख देंगे। अभी ड्राई ड्राई लग रहा होगा मगर ड्राई नहीं रहेगा। तो एक बाउल में आपका एक बाउल पानी में दो बाउल आटा लग जाएगा आसानी से। तो ये देखिए अब इसमें ऑयल डाल करके इसे डो के फॉर्म में कर लेंगे, लेकिन बिल्कुल पूरी तरह से इसे ठंडा नहीं करना है हमको, गर्म ही गर्म में आपको डो लगाना है। देखिए अब ये चीज़ है, इसको आपको तुरंत बनाना होगा, ये रख नहीं सकते। पहले की जो दो कचौड़ियाँ हैं वो रात शाम को आप यूज़, शाम को डो लगा कर रख दीजिए, उसके बाद में सुबह आप आराम से बना सकती हैं। लेकिन चावल के आटे की जो कचौड़ियाँ बनती हैं वो इसी तरह से बनती हैं, तुरंत बनानी पड़ती है। तो इसको हम ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए फिर से। और अब देखिए पाँच मिनट हो चुका है। तो अब इसकी जितनी हमें हाथ से बनानी है पूरा, देखिए इसको हमें बेलना नहीं है, हाथ से बनाना है, थोड़ा सा कचौड़ी टाइप में बनाना है, तो मोटा मोटा सा हल्का सा। तो इस तरह से हमें हाथ से कर लेना है। बाद बाकी डो को हमें ढक कर रख देना है। तो ये देखिए अब डो में डालकर देख लेंगे तो देखिए इसमें भी अच्छे से ऑयल हो गया है, तो इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए इस तरह से बढ़िया सा फ्राई करेंगे। देखिए चावल के आटे की कचौड़ियाँ भी अच्छे से फूल कर आ रही हैं। ये देखिए तो कितनी अच्छी और एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। तो इनको इसी तरह से सेक लेंगे। तो ये देखिए ये कचौड़ियाँ भी हमारी बन करके खस्ता तैयार हो गई। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए नेक्स्ट कचौड़ी देख लेते हैं कि नेक्स्ट कचौड़ी क्या है। तो ये भी हमने चावल का आटा ले लिया है एक बाउल। तो चलिए इसको हम साइड में रखते हैं और बनाना शुरू करते हैं। तो पहले तो हम चावल के आटे को अच्छे से छान लेंगे। तो ये ले लिया है डेढ़ बाउल चावल का आटा, इसको हम अच्छे से छान लेंगे। ये देख सकती हैं, छान कर इसको अच्छे से रख लेना है। और अब हम अपनी पैन ले लेंगे अपना, उसमें डाल देंगे ऑयल। देखिए दो स्पून के करीब ऑयल डाल देना है, जीरा डाल देना है हाफ स्पून, या जैसा आपको टेस्ट पसंद हो उस हिसाब से डाल देना है। अब डालेंगे इसमें हींग, क्योंकि चावल के आटे में हींग का स्वाद ज़्यादा अच्छे से टेस्टी आता है, तो हींग अपने हिसाब से ले सकती हैं, जितना जैसी हींग हो आपकी। और अब इसमें डाल देंगे हम एक बाउल पानी। अभी एक बाउल डाल रहे हैं, ये देखिए। और क्या करेंगे, इसको बॉयल कर लेंगे, क्योंकि एक बाउल नमक डाल देंगे, एक बाउल, डेढ़ बाउल चावल के आटे के लिए एक बाउल पानी इनफ है। ये देखिए अब इसमें डाल देंगे नमक। ये हमारा मसाले नमक है, तो आप नहीं अगर मसाला नमक डालना चाहते तो आप मसाला दूसरा भी चीज़ डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखिए इस तरह से हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे डो की तरह। तो ये देखिए अभी आपको ड्राई लग रहा होगा, लेकिन अभी पाँच मिनट के लिए हम इसको ढक कर रखेंगे तो ये अच्छे से हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से मिक्स कर दिया अच्छे से।
अब आप पाँच मिनट के बाद को खोल कर देखेंगे तो देखिएगा आप कैसा हो गया। तो ये हमने ले लिया कुछ आलू और ये हरी धनिया ले ली है, इसको हम आपस में डालकर मिक्स करेंगे। अब जितने भी मसाले हैं इसमें डालेंगे, क्योंकि उसमें हमने सिर्फ और सिर्फ चाट मसाला, वो सॉरी मसाला नमक डाला था, जो कि हमने वीडियो में अपने दे रखा है। अब इसमें नमक डाल देंगे, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला, ये सारी चीज़ें डालकर हम बना लेंगे अच्छा सा डो, सॉरी <laughs> अच्छा सा स्टफिंग बना लेंगे। अब ये देखिए, अब इसमें क्या करना है, हमको अच्छे से आटा को मसलना है, जिससे कि क्या है हमारा आटा अच्छे से मसल जाए। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए अगर आपका आटा किसी तरह से ड्राई हो जाता है तो कुछ नहीं करना है, आपको अच्छे से बढ़ा से बढ़िया से बना लेना है। ये देखिए अच्छे से बना लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरह से छोटी सी बॉल ले लेंगे और इस तरह से हाथ से फैलाएंगे हम इस तरह से, देखिए। और अब इसके अंदर अपनी स्टफिंग हम भर लेंगे। तो स्टफिंग को ऐसे भरेंगे कि ये बाहर ना निकले। तो कोशिश यही करनी है कि अच्छे से, क्योंकि चावल के आटे को कितना भी आप संभालें थोड़ा सा फटने लगता है। ये देखिए इस तरह से जितनी आप स्टफिंग आसानी से भर पाएँ उतनी भर लीजिए। हमने एक स्पून स्टफिंग ले ली। अब इस तरह से करते हुए हम धीरे से भर देंगे और कोई चिंता वाली बात नहीं है। आपकी थोड़ा सा चावल के आटे की भरने से, स्टफिंग भरने से थोड़ा सा इधर उधर से क्रैक्स बनेंगे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं होगी। आप धीरे से चुटकी से पकड़ पकड़ कर उसको अच्छे से दबा दीजिए। तो देखिए बन गया है। अब इसमें एक एक करके डाल देंगे। थोड़ा सा डो डाल कर देख लें, लेकिन ये याद रहे इसकी कढ़ाई धीमी होनी चाहिए। तो ये देखिए इसी तरह से हमने नेक्स्ट बना ली है। और अब क्या करेंगे, धीमी आंच पर इसको फ्राई करेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा मोटी बनेगी, क्योंकि इसमें आपने आलू का डो भरा होगा, मगर ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको भरने में, बनने में। तो ये देखिए अच्छे से क्रिस्पी हो गई हैं, अच्छे से सिक गई हैं। तो ये कचौड़ियाँ जो है हमारी समोसे को भी फेल करती हैं, इतनी अच्छी लगती हैं। इसके आगे आप समोसा खाना भूल जाएंगे, इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी लगती हैं आलू भरी चावल की कचौड़ियाँ। देखिए बनकर तैयार है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो please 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 like, subscribe and share करिएगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि चारों नाश्ताओं में से आपको कौन सा नाश्ता पसंद आया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय। तो प्लीज़ एक बार फिर से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.